डियर स्टूडेंट्स, मैं पीयूष कुमार त्रिपाठी स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने YouTube channel S C S E D U point पर। जैसा कि मैंने कल आपसे कहा था कि कल से हम लोग कक्षा दस और बारह की पाँच पाँच प्रश्नों की श्रृंखला प्रारंभ करेंगे, जो आपके पिछले वर्ष के प्रश्न पत्रों में आई होंगे। तो आज मैं इसी कड़ी में कक्षा बारह के लिए पहली श्रृंखला लेकर हाजिर हूँ, जिसमें हम लोग बात करेंगे पाँच क्वेश्चंस की। हम लोग पाँच क्वेश्चन की बात करेंगे और आपके लिए दो होमवर्क रहेगा, याद रखिएगा, दो होमवर्क आपके लिए रहेगा। होमवर्क आपका ऑर्गेनिक CHEMISTRY से रहेगा और जो क्वेश्चन रहेंगे वो इनऑर्गेनिक CHEMISTRY से रहेंगे, अर्थात अकार्बनिक रसायन से रहेंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए हम लोग आज की पहली क्लास शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। क्या लिखा हुआ है आपके सामने? यहाँ पे लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से सर्वाधिक परासरण दाब वाला यौगिक कौन सा है। ये आपका आया हुआ है 2019 के एग्जाम में। तो मैं एक बात आपको बता देता हूँ कि ये सारे प्रश्न मैं अनसॉल्व पेपर से ला रहा हूँ, लेकिन आप उस अनसॉल्व पेपर को नकल करने की कोशिश मत करिएगा, याद रखिएगा, क्योंकि अगर आप अनसॉल्व पेपर को अभी नकल करने का प्रयास करेंगे तो आप पीछे हो जाएँगे। इसीलिए पहले आप अपने सिलेबस को संपूर्ण रूप से तैयार करिए, फिर अनसॉल्व पेपर हल करना प्रारंभ करिए। मैं आपको इन पाँच पाँच प्रश्नों के माध्यम से बताऊंगा कि कौन सा चैप्टर आपके लिए कितना महत्वपूर्ण होने वाला है। तो जैसा कि आपने ये देखा, सर्वाधिक परासरण दाब वाला यौगिक है, तो ये आपके पहले चैप्टर विलयन से लिया गया है, याद रखिएगा, पहले चैप्टर विलयन से लिया गया है। जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि पहला चैप्टर जो ठोस अवस्था था वो इस बार के सिलेबस से काट दिया गया है। तो हम लोग की शुरुआत दूसरे चैप्टर से होगी, विलयन से। और इसमें आपने सबसे पहले पढ़े होंगे अणुसंख्य गुणधर्म। ध्यान दीजिएगा, अणुसंख्य गुणधर्म, इसके बारे में आपने ज़रूर पढ़ा होगा। तो अणुसंख्य गुणधर्म में आपने चार हेडिंग्स पढ़ी थी। सबसे पहला आपका क्या था? परासरण दाब। दूसरा था वाष्प दाब का अवनमन, तीसरा था क्वथनांक का उन्नयन और चौथा था हिमांक का अवनमन। ये बातें आपको जरूर याद रखनी है। नंबर एक परासरण दाब, नंबर दो वाष्प दाब का अवनमन, नंबर तीन क्वथनांक का उन्नयन, नंबर चार हिमांक का अवनमन। तो ये चार आपके अणुसंख्य गुणधर्म थे, जिसमें से पहला अणुसंख्य गुणधर्म था परासरण दाब। तो परासरण दाब से संबंधित ये सवाल आपसे पूछा गया है। और एक बात आप जरूर ध्यान में रखिएगा, कि ये सवाल आपके लिए केवल परासरण दाब से संबंधित नहीं है, ये आपके लिए वान हाफ गुणांक आई से भी संबंध रखता है, जो कि अब आपके सिलेबस में ला दिया गया है। ध्यान दीजिएगा, वान हाफ गुणांक, इसके पहले जब सिलेबस कटा था वान हाफ गुणांक हटा दिया गया था, परंतु अब वान हाफ गुणांक आई आपके सिलेबस में आ चुका है। तो हमने जब आपको वान हाफ गुणांक पढ़ाया था या आपने पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि जो वान हाफ गुणांक आई होता है, वान हाफ गुणांक आई होता है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है अणुसंख्य गुणधर्म के। याद रखिएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है अणुसंख्य गुणधर्म के। अर्थात अगर वान हाफ गुणांक ज़्यादा है तो अणुसंख्य गुण भी ज़्यादा होगा, अर्थात कहें तो परासरण दाब भी ज़्यादा होगा। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। और आई किसके प्रोपोर्शनल होता है हम कैसे पता करें? तो आई प्रोपोर्शनल होता है आयनों की संख्या के, ये आप लिख सकते हैं अगर आपने नहीं पढ़ा है तो। आई प्रोपोर्शनल होता है किसके? आयनों की संख्या के। मतलब हम कह सकते हैं कि आयनों की संख्या अधिक होने पर, आयनों की संख्या अधिक होने पर आई अधिक होगा। याद रखिएगा आप, आयनों की संख्या अधिक होने पर आई अधिक होगा। और अगर आई अधिक होगा, याद रखिएगा, आई अधिक होगा तो अणुसंख्य गुण भी अधिक होगा। क्या अधिक होगा? अणुसंख्य गुण भी अधिक होगा। याद रखिएगा, अणुसंख्य गुण भी क्या होगा? अधिक होगा। मतलब एक प्रकार से हम देखें कि आयन अधिक तो आई अधिक और आई अधिक तो अणुसंख्य गुण अधिक। इसका मतलब आप कह सकते हैं कि ion directly proportional to I और आई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू अणुसंख्य गुणधर्म, या केवल आप आयन और अणुसंख्य गुणधर्म को भी बोल सकते हैं कि आयन अगर ज़्यादा है तो अणुसंख्य गुणधर्म ज़्यादा होगा। तो हम इन ऑप्शंस में देखेंगे कि किसमें आई की वैल्यू ज़्यादा है, अर्थात किसमें आयन ज़्यादा है। और आई देखने से पहले आप लोग को एक बातें और देखनी है, एक बात और देखनी है आपको। वो कौन सी बात देखनी है मैं आपको बता देता हूँ। आई देखने से पहले आपको देखना होगा कि उसकी मोलरता क्या है, मोलरता, क्योंकि आपने परासरण दाब P का फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, आपने परासरण दाब P का फॉर्मूला पढ़ा है सी एस टी, जहाँ पे C standing to मोलरिटी अर्थात मोलरता। याद रखिएगा सी किसका प्रतीक है? मोलरता का प्रतीक है। तो P का C से सीधा संबंध, मतलब अगर C ज़्यादा है तो P ज़्यादा होगा। याद रखिएगा आप, अगर C ज़्यादा है तो P ज़्यादा होगा। C सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एक यम, कितना यम लिखा हुआ है? एक यम। उसके बाद इसका भी एक यम लिखा है, इसका भी एक यम लिखा है, इसका भी एक यम लिखा है। चारों की मोलरता तो समान है, मतलब यहाँ से आप लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। तो आप चलेंगे वान हाफ गुणांक आई पर। तो वान हाफ गुणांक आई कहता है कि भैया पहले तुम आयनों की संख्या ज्ञात कर लो ना, फिर हमसे बात करना। ध्यान दीजिएगा आप लोग, कहता है कि पहले आप आयनों की संख्या ज्ञात कर लो फिर हमसे बात करना। तो चलिए पहले हम आयनों की संख्या को ही पता कर लेते हैं। तो जैसा कि आपने देखा NaCl, तो NaCl को अगर हम जल में घोलते हैं तो ये बनाता है Na plus और Cl minus. कितने आयन हैं इसमें? एक आयन और दो आयन, कितने हो गए? दो। दूसरा आप देखिए BaCl2, अगर इसका देखा जाए तो Ba two plus ion, उसके बाद two C L minus ion, total आपको मिले यहाँ पे तीन। कितने मिले? तीन। फिर देखिए आप N H four thrice P O four, N H four thrice P O four. तो देखिए आप जब इसका आयन बनाएंगे तो एन एच फोर जो होता है वो प्लस बनाता है, लेकिन एन एच फोर की संख्या कितनी है? वो तीन है, वो सामने चली आएगी, और बाकी जो आपका पी ओ फोर है वो बनाता है तीन माइनस। तो आपको एक ऋणायन मिल गया और तीन धनायन मिल गए, टोटल आपको मिल गए चार। ध्यान दीजिएगा आप, टोटल आपको मिले चार, टोटल आपको मिल गए चार, कितने? चार। तो आप इसको ध्यान में रखिएगा, टोटल आपको मिले चार। ठीक, अब आप आगे बात करिए, last point N A two S O four. तो जब आप इसके आयन को लिखने जाएंगे तो एन ए के बारे में आप परिचित होंगे ही कि प्लस बनाता है, इसके सामने दो है, और बाकी जो एस ओ फोर है वो बनाता है दो माइनस। ठीक है, ये बात को आप जरूर ध्यान में रखिएगा। फिर हम देखेंगे इधर कि इसमें कितने आयन मिले। एक ऋणायन आपको मिला और दो धनायन मिले, जो सामने वाली संख्या वो उसके आयन को बताएगी, उसकी संख्या को बताएगी। तो टोटल तीन मिले। तो हमने कहा था कि जो वन हाफ गुणांक आई है वो I directly proportional to ion के है, और आयन जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है अणुसंख्य गुणधर्म, जैसे कि यहाँ पे परासरण दाब लिया गया है। क्या लिया गया है? परासरण दाब लिया गया है। आप इस बात को देख सकते हैं। तो I directly proportional to ion और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू परासरण दाब, मतलब अगर आयन ज़्यादा है तो परासरण दाब ज़्यादा होगा, हम लोग ये कह सकते हैं। तो देखिए इसमें दो आयन थे, इसमें तीन आयन थे, और टोटल आपने इसमें देखा चार आयन थे। कितने आयन थे? चार, और इसमें भी तीन थे। तो सबसे ज़्यादा आयन किसमें मिले? N H four thrice P O four में। तो इसका मतलब हमने क्या देखा कि जब इनकी मोलरता समान थी, मोलरता समान थी, तो हमें आयनों की संख्या देखनी होगी, और जिसमें आयन ज़्यादा होंगे, जिसमें आयन ज़्यादा होंगे उसी का परासरण दाब सबसे ज़्यादा होगा। या कोई भी अणुसंख्य गुणधर्म बोलिए आप, चाहे वाष्प दाब का अवनमन बोलिए, चाहे क्वथनांक का उन्नयन बोलिए, चाहे हिमांक का अवनमन बोलिए, सब सबसे ज़्यादा होगा। ये बात को ध्यान में रख लीजिएगा आप। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा सही निकलता है? तीन। ऑप्शन नंबर तीन सही निकलता है। और आपके लिए यहाँ पे एक सवाल मैं दे देता हूँ कि आप घर से लगा के आइएगा कि किसी भी यौगिक का वांट हॉफ गुणांक आई निकालते कैसे हैं। इंपॉर्टेंट आपके लिए कौन सा यौगिक होगा जो विलयन में जाने के बाद वियोजित होगा, ये बात को ध्यान में रख लीजिएगा। हमने क्लास में इसको विस्तारपूर्वक अध्ययन किया है, अगर आपने नहीं पढ़ा हुआ है तो एक क्लास हम इस पे अलग से ले लेंगे, आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए ये आपका पहला सवाल हो गया, ये आपका हो गया पहला सवाल। अब हम चलते हैं आज के दूसरे सवाल पर, आज के दूसरे सवाल पर। तो देखिए आज का दूसरा सवाल आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। 25 डिग्री सेल्सियस पर, कितने पर? 25 डिग्री सेल्सियस पर लिथियम, बेरियम, सोडियम और मैग्नीशियम के मानक अपचयन विभव दिए गए हैं, अर्थात ई not O P की ई not R P, तो E naught R P reduction potential मानक अपचयन विभव दिए गए हैं, जो आपको सामने दिख रहे हैं। माइनस तीन दशमलव जीरो पाँच, माइनस दो दशमलव सात तीन, माइनस दो दशमलव सात एक, माइनस दो दशमलव तीन सात। तो आपको मालूम ही होगा कि हम लोगों ने पढ़ा हुआ है एक विद्युत रासायनिक श्रेणी, जिसे हम लोगों ने कहा है ई सी एस। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपके किस चैप्टर से मेल खाता है। तो यह आपके चैप्टर विद्युत रसायन से मेल खाता है। ध्यान दीजिएगा आप लोग, विद्युत रसायन, विद्युत रसायन चैप्टर से मेल खाता है। उसमें आपने जरूर पढ़ा होगा विद्युत रासायनिक श्रेणी, जिसे हम दूसरी भाषा में ई सी एस या सक्रियता श्रेणी भी बोलते हैं। तो ये जो ई सी एस है वो ई not O P के घटते क्रम पर बनाई गई है, अर्थात ऋणात्मक संख्या छोड़ दिया जाए ना तो घटते क्रम पर बनाई गई है, या अगर ऋणात्मक संख्या को लेकर बोलेंगे ना तो ई not O P के बढ़ते क्रम पर बनाई गई है। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। तो माइनस अगर लेके हम बोलते हैं तो ये ई not R P के बढ़ते क्रम पर बनाई गई है, क्योंकि देखिए आपको सबसे कम मिलेगा, ये उससे ज़्यादा, ये उससे ज़्यादा, ऐसे ज़्यादा मिलता चला जाएगा। और जो हमारी ई सी एस बनाई गई है, जब उसमें हम नीचे की ओर आगे बढ़ते हैं, याद रखिएगा नीचे की ओर बढ़ते हैं तो क्या होता है, जैसे जैसे हम उसमें नीचे की ओर बढ़ते हैं सक्रियता कम होने लगती है। याद रखिएगा, कुछ बातें याद रखिए पहले आप। ये जो ई सी एस है इसमें जब हम नीचे जाते हैं तो क्या होता है, सक्रियता कम होने लगती है।
सक्रियता कम होने के साथ साथ जो अपचायक क्षमता है, कौन सी क्षमता है? अपचायक क्षमता, वो भी कम होने लगती है। अपचायक क्षमता कम होने लगती है, लेकिन जो ऑक्सीकारक क्षमता है वो बढ़ने लगती है। कौन सी क्षमता बढ़ने लगती है? ऑक्सीकारक क्षमता बढ़ने लगती है। आप ध्यान में रख लीजिएगा, ऑक्सीकारक क्षमता क्या होती है? बढ़ने लगती है। ठीक है, तो आपने देखा कि यहाँ पर ऑक्सीकारक के बारे में ही आपसे सवाल पूछा गया है कि निम्नलिखित में से प्रबल ऑक्सीकारक कौन सा है। तो आपने देखा नीचे जाने पर ऑक्सीकारक क्षमता बढ़ रही है, अर्थात जो ऊपर होगा वो एक दुर्बल ऑक्सीकारक होगा, जो ऊपर होगा वो एक दुर्बल ऑक्सीकारक होगा, आप याद रखिएगा, और जो नीचे वाला होगा वो प्रबल ऑक्सीकारक होगा। तो इसका मतलब यहाँ पे प्रबल ऑक्सीकारक पूछा तो हमें नीचे वाला बताना पड़ेगा। तो आप पहले चारों को ईसीएस में व्यवस्थित कीजिए और आपको पता चल जाएगा कि कौन सा प्रबल होगा और कौन सा दुर्बल होगा। जो नीचे होगा वही क्या होगा? प्रबल होगा, और जो ऊपर होगा वो क्या होगा? दुर्बल होगा। ठीक है ना, आप इस बात को ध्यान में रख सकते हैं। तो अब देखिए हम लोग पहले इसको व्यवस्थित करते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा आपसे कि जो ईसीएस है, ईसीएस में जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा अगर नोट करना होगा तो। अब देखिए मैंने कहा जैसे जैसे आप ईसीएस में नीचे जाते हैं क्या होता है, ये जो ई not R P है इसका माइनस वैल्यू कम होता जाता है, अर्थात एक प्रकार का है माइनस लेकर बोलें तो बढ़ने लगता है। तो सबसे कम कौन सा है उसमें? माइनस तीन दशमलव जीरो पाँच है। उसके नीचे आपका आएगा माइनस दो दशमलव सात तीन, ये सही व्यवस्थित क्रम से भी है। और फिर आएगा माइनस दो दशमलव सात एक, और फिर आएगा आपका माइनस दो दशमलव तीन सात। मतलब सबसे ऊपर है लिथियम, फिर बेरियम, और फिर सोडियम, और फिर मैग्नीशियम। तो आप कहेंगे कि अगर मैं ईसीएस याद कर लूँ तो, तो मैं कहूँगा कि आप ईसीएस याद करके ही छुट्टी नहीं पा सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी इन चारों तत्वों के स्थान पर वो ए बी सी डी लिख कर दे देता है। क्या लिख कर दे देता है? ए बी सी डी लिख कर दे देता है। तो आपको इससे भी सतर्क रहना पड़ेगा, ये बात को आप जरूर ध्यान में रख लीजिएगा। तो दोनों बातें वो दे सकता है, ठीक है ना। चलिए अब देखिए आगे आप लोग क्या दिया हुआ है कि आपने देखा कि जो ऊपर था वो दुर्बल ऑक्सीकारक था, जो ऊपर था वो क्या था? दुर्बल ऑक्सीकारक था, और जो नीचे था वो प्रबल ऑक्सीकारक था, याद रखिएगा। तो इसका मतलब उसने हमसे प्रबल ऑक्सीकारक पूछा है, तो हम कौन सा बताएंगे? जो नीचे स्थित होगा, याद रखिएगा। अभी यहीं प्रबल अपचायक पूछा होता तो अपचायक प्रबल ऊपर वाला हो जाता है, और जबकि नीचे वाला क्या हो जाता है? दुर्बल हो जाता है, ठीक है ना। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए, तो अब हमने देखा कि इसमें सबसे प्रबल कौन सा है? मैग्नीशियम। तो हमारे इस सवाल का आंसर है M G two plus ion, option number two. ये आपसे 2019 में पूछा गया सवाल है।
किस चैप्टर से है? विद्युत रसायन चैप्टर से है। ठीक है ना? ये बात को आप ध्यान में रख लीजिए, गांठ बाँध दीजिए, दिमाग में भर लीजिए। ईसीएस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसे ज़रूर पढ़ना होगा और पढ़ना ही होगा। अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आपका कम से कम तीन नंबर चला जाएगा। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा, ये आपको तीन मार्क्स दिलवाने वाला है। ठीक है, चलिए तो अब हम लोग आज के अगले सवाल की ओर चलते हैं। आज का अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, बहुत छोटा सा सवाल है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण सवाल। देखिए आप क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे एक सवाल लिखा हुआ है, अभिक्रिया ए प्लस टू बी, अभिक्रिया लिखी हुई है ए प्लस टू बी, तीर के बाद है उत्पाद, और इसका वेग स्थिरांक है आर बराबर ए बड़े कोष्ठक में इंटू बी बड़े कोष्ठक में और उसके ऊपर दो। अब इसके ऊपर कुछ नहीं है तो कितना रहेगा, एक रहेगा, आप ध्यान में रख लीजिएगा। और ये जो बड़ा कोष्ठक में लिखा हुआ है ये इनकी सांद्रता को प्रदर्शित करता है, और कौन सी सांद्रता को प्रदर्शित करता है, मोलरता को प्रदर्शित करता है। ये बात को भी आप ध्यान में रख लीजिएगा। तो ये कहाँ से आ गया, अभिक्रिया की कोटि जहाँ हमने पढ़ा हुआ था। तो अभिक्रिया की कोटि की परिभाषा एक बार आप रिवाइंड करिए, क्योंकि कोटि पूछा भी है आपसे। तो क्या है कोटि, क्या है? किसी अभिक्रिया के वेग नियम में अभिकारकों की सांद्रता पदों की जो घातें लगी होती हैं ना, उनका जो योग होता है वही होती है कोटि। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ कि जो हमारा वेग होता है वो वेग क्या होता है, वेग अभिकारक की सांद्रता। याद रखिएगा, वेग जो होता है वो अभिकारक की सांद्रता की घात यन के समानुपाती होता है। अभिकारक की सांद्रता की घात यन के समानुपाती होता है। मैं आपको बता देना चाहता हूं, आर समानुपाती अभिकारक की सांद्रता की घात यन। तो यहाँ पर ये जो यन आपको दिख रहा है ना, यही है अभिक्रिया की कोटि। तो बात उठी कि अगर एक से ज़्यादा अभिकारक आया तो, जैसे मान लीजिए ए आ गया, फिर बी आ गया और फिर सी भी आ गया और ऐसे आगे चलता चला गया, ये बात को ध्यान में रखिएगा। तो इनकी पावर क्या क्या लगेगी, तो जाहिर सी बात है इनकी पावर एन वन अप कर दीजिए, इनकी पावर एन टू कर दीजिए, आगे वाले की पावर एन थ्री कर दीजिए, ऐसे करते चले जाइए। अब चूंकि आपको मालूम होगा कि जब गुणा होता है तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, तो आपको इन सभी घातों को जोड़ लेना है, तब आपको कोटि प्राप्त होगी। तो इस अवस्था में जो कोटि होगी वो एन वन होगी प्लस एन टू होगी और प्लस एन थ्री होगी और प्लस डॉट डॉट ऐसे समथिंग आगे बढ़ती चली जाएगी जितने अभिकारक हैं आपके पास। तो ज़रा आप देखिए यहाँ पे ध्यान से कि इस सवाल में आपके पास कितने अभिकारक हैं। इस सवाल में हमारे पास हैं दो अभिकारक। कितने अभिकारक हैं? दो। ध्यान दीजिएगा, हमारे पास दो अभिकारक हैं, एक है ए और एक है बी, एक है ए और एक है बी।
ए की घात कितना लगा हुआ है? एक, और बी की घात कितना लगा हुआ है? दो। आप इसी को जोड़ दीजिए, आपको पता चल गई अभिक्रिया की कोटि कितनी होगी? तीन होगी, अर्थात इस अभिक्रिया की कोटि तीन होगी। अच्छा, जरा आप इस सवाल की आणविकता कमेंट बॉक्स में बताएंगे, मैं नहीं बताऊंगा यहाँ पे, आप इस सवाल की आणविकता कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आणविकता क्या है इसकी, आणविकता, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, घर से आपको करके आना है और आप कमेंट बॉक्स में इसको जरूर बताएंगे। चलिए तो हम लोग अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल आज का, आज का अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए क्या दिख रहा है आपको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये पुनः आता है विलयन चैप्टर से। कहाँ से आता है? विलयन चैप्टर से। तो मैंने आपको बता रखा है कि आपका जो विलयन चैप्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके जो चार अणुसंख्य गुणधर्म है, उसका जो तीसरा नंबर अणुसंख्य गुणधर्म और चौथा नंबर अणुसंख्य गुणधर्म है क्या है? एक है क्वथनांक का उन्नयन, क्वथनांक का उन्नयन, और दूसरा है हिमांक का अवनमन। याद रखिएगा, दूसरा है हिमांक का अवनमन। तो जब आपने देखा कि चार अणुसंख्य गुणधर्मों में से दो ये हैं, मैंने आपसे कहा था ये दो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, आपके पेपर में इनसे एक सवाल जरूर आएगा, ये बात को आप जरूर ध्यान में रख लीजिएगा। तो इनकी परिभाषा और इसका मोलल उन्नयन स्थिरांक, मोलर उन्नयन स्थिरांक, मोलल अवनमन स्थिरांक और मोलल सॉरी मोलर अवनमन स्थिरांक, इनकी परिभाषाएं और इन दोनों के फॉर्मूले जरूर याद रख लीजिए आप, क्योंकि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान में रखिएगा आप इस बात को। चलिए तो हम इस सवाल को थोड़ा फोकस करते हैं कि इस सवाल में हमसे पूछा क्या गया है, क्या चीज़ पूछना चाहता है एग्जामिनर हमसे। तो देखिए, हमसे पूछना चाहता है कि आप निकालिए क्वथनांक में उन्नयन की गणना कीजिए। ध्यान दीजिएगा आप, किसकी गणना पूछ रहा है? क्वथनांक में उन्नयन की गणना पूछ रहा है। तो जब हम इसके क्वथनांक में उन्नयन की बात करने वाले हैं तो आपको सबसे पहले तो मालूम हो गया कि क्या पूछ रहा है, डेल्टा टीबी पूछ रहा है, डेल्टा टीबी पूछ रहा है। तो पहले आप डेल्टा टीबी के फॉर्मूले को लिख लीजिए। क्या है इसका फॉर्मूला? के बी गुणा डब्ल्यू गुणा एक हज़ार और बटे एम गुणा डब्ल्यू डैश। ध्यान दीजिएगा, के बी गुणा डब्ल्यू गुणा एक हज़ार बटे एम गुणा डब्ल्यू डैश। तो सब चीज़ें कहाँ पर क्या क्या हैं पहले हम इनको लिख लेते हैं। तो सबसे पहले आपने देखा कि जो के बी है, के बी वो के बी है मोलल उन्नयन स्थिरांक। मोलल उन्नयन स्थिरांक, जो कि सवाल में आपको साफ साफ दे रखा है, जीरो दशमलव पाँच दो केल्विन किग्रा प्रति मोल। मैं यहाँ पे मात्रक नहीं लिखता हूँ, मात्रक लिख लीजिएगा, मात्रक लिखना आपका काम है। केल्विन केजी पर मोल, ठीक है, ये हो गया आपका। उसके बाद आपने देखा तीन ग्राम यूरिया को जल में घोलने पर, किसमें घोला गया, किसको घोला गया, जिसके साथ को लगा है उसको घोला गया, वो विलेय है, जिसमें घोला गया वो विलायक है। यही शब्द आप पकड़ लेंगे तो आराम से आपको समझ में आ जाएगा। इसके साथ को लगा है मतलब ये विलेय है, इसके साथ में लगा है मतलब ये विलायक है, ठीक है ना। आप इस बात को जरूर ध्यान में रखिएगा। तो पहली बात तो विलेय की ग्राम में मात्रा, विलेय की ग्राम में मात्रा डब्ल्यू दिया गया है, कितना दिया गया है, तीन ग्राम दिया गया है। उसके बाद आप देखिए विलायक दिया गया है आपको, क्या दिया गया है, विलायक दिया गया है। विलायक को हम मानते हैं डब्ल्यू डैश। कहीं कहीं किताबों में आपको कैपिटल डब्ल्यू भी दिखेगा, लेकिन मैं डब्ल्यू डैश ही हमेशा मानता हूँ, क्योंकि अगर आप डब्ल्यू और डब्ल्यू लिखेंगे तो कभी-कभी आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि वो कैपिटल डब्ल्यू है कि स्मॉल डब्ल्यू है। इसीलिए मैं कैपिटल डब्ल्यू नहीं मानकर डब्ल्यू डैश मान लेता हूँ। इसकी वैल्यू दी गई है हंड्रेड ग्राम्स। तो देखा आपने, इसमें आपको सारी चीज़ें पता चल चुकी हैं। बस आपको एक चीज़ बचा हुआ है, यूरिया का मोलर द्रव्यमान आपको निकालना है। क्या निकालना है, यूरिया का मोलर द्रव्यमान। तो यूरिया किसका मोलर द्रव्यमान आप निकालेंगे, यूरिया का मोलर द्रव्यमान निकालेंगे। मैं यहाँ पे अभी डायरेक्ट लिख रहा हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ कि कैसे निकालते हैं। यूरिया का मोलर द्रव्यमान यम बराबर कितना होता है, साठ। अभी मैं सवाल लगा लूँ फिर आपको बताता हूँ कि इसका मोलर द्रव्यमान निकालते कैसे हैं। तो आप सारे मान को इसमें रख दीजिए फटाफट। सबसे पहले आप फॉर्मूले को किनारे लिख लिया करिए, किसी भी सवाल को लगाने जाइए तो। फॉर्मूला लिख लेने से आपको ज्ञात हो जाता है कि सवाल में क्या-क्या चीज़ें मुझे चाहिए और आप उसको आराम से निकाल सकते हैं, तो आपका सवाल आसानी से लग जाएगा। तो चलिए देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है के बी गुणा डब्ल्यू गुणा एक हज़ार बटे एम गुणा डब्ल्यू डैश। तो सारे मान रखे जाएं, मैं सारे मानों को रखने का प्रयास करता हूँ। सबसे पहले आपको लिखा मिलेगा के बी, के बी की वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव टू, आपका जो डब्ल्यू है वो है तीन ग्राम और जो एक हज़ार है वो तो वही रहने वाला है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। फिर जो नीचे आपको दिख रहा है वो दिख रहा है यम, जिसकी वैल्यू है सिक्सटी, और जो आपको एक हज़ार दिख रहा है, सॉरी डब्ल्यू डैश दिख रहा है जो, उसकी जगह आप रख सकते हैं सौ, क्योंकि सौ ग्राम दिया हुआ है। तो सौ से सबसे पहले आप एक हज़ार को काट देंगे, कितनी बार में कटेगा वो, दस बार में।
उसके बाद मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि आप इसको काट दीजिएगा तीन से साठ को कितनी बार में, बीस बार में। तो इस प्रकार से आपके सामने सवाल क्या बचा, देखिए zero point five two into ten upon twenty, ये दिख गया आपको। उसके बाद आप दस से बीस को भी काट दीजिए, दस से बीस को काट दीजिए कितनी बार में, दो बार में। कितनी बार में काट दिया आपने, दो बार में काट दिया। तो ज़रा आप आगे देखिएगा क्या वैल्यू आने वाली है। आपको ऊपर मिला था zero point five two upon two, तो अब यहाँ पे इसे टू से डिवाइड करेंगे, जो जीरो में जाएगा नहीं, पॉइंट लगाइए, टू का फाइव में टू टू जा फोर होगा, वन बचेगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व। तो ये क्या आया आपका डेल्टा टी बी। अब आप ज़रा बताइए कि इसका आप मात्रक क्या लिखेंगे, zero point two six degree Celsius लिखेंगे या zero point two six kelvin लिखेंगे, बताइए ज़रा आप। ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आप डिग्री सेल्सियस लिखेंगे कि केल्विन लिखेंगे। मैं कल की क्लास में इसको बताऊंगा क्या होगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए आज हम लोग अगले सवाल पर चलते हैं। आज का अगला और अंतिम सवाल आपके सामने प्रकट हो चुका है, अवतार ले चुका है। तो आप अपना फरसा और हथियार लेकर तैयार हो जाइए इससे लड़ाई करने के लिए। तो देखिए शुरू किया जाए। सवाल आपसे क्या पूछ रहा है, बहत्तर ग्राम आपके पास जल है, बानवे ग्राम आपके पास एथिल अल्कोहल है, इसका मिश्रण बनाया गया और मोल प्रभाज निकालना है। तो जाहिर सी बात है आपको पहले मोल प्रभाज के फॉर्मूले तो तैयार होने चाहिए, ध्यान दीजिएगा। तो जो मोल प्रभाज के हमारे फॉर्मूले होते हैं वो दो होते हैं। एक होता है, मैं आपको इधर फॉर्मूला लिख देता हूँ फिर यहाँ पे दिखाता हूँ। जो एक होता है वो होता है विलेय का मोल प्रभाज, उसको प्रदर्शित करते हैं स्मॉल एक्स से। उसका फॉर्मूला जो होता है small N upon small N plus capital N. फिर जो आप विलायक की बात करेंगे, विलायक की, तो जो आपका विलायक का मोल प्रभाज होता है वो होता है कैपिटल एक्स। तो इसका जो होगा small N upon, sorry small N नहीं, इसका होगा आपका कैपिटल एन, इसका होगा कैपिटल एन, तो capital N upon small N plus capital N. तो सवाल ये उठता है कि ये स्मॉल एन और कैपिटल एन है क्या? तो आप स्मॉल एन और कैपिटल एन को जानते ही होंगे कि स्मॉल एन जो है वो है विलेय का मोल। किसका मोल है? विलेय का मोल है। और जो कैपिटल एन है वो है विलायक का मोल। तो आप इस फॉर्मूले को ध्यान में रखिए और हम अब सवाल लगाना शुरू करते हैं।
तो देखिए सवाल आपके सामने क्या आया हुआ है। सवाल आपके सामने आया हुआ है कि बहत्तर ग्राम जल है, ध्यान दीजिएगा, बहत्तर ग्राम जल है और उसको बानवे ग्राम एथिल अल्कोहल में घोला गया है। पता कैसे चलेगा अल्कोहल में जल घोला गया है कि जल में अल्कोहल घोला गया है? तो इसका आंसर यह है कि जो ज़्यादा मात्रा में है वो विलायक है और जो कम मात्रा में है वो विलेय है। ठीक है, ये बात को ध्यान में रखेंगे आप। तो अल्कोहल ज़्यादा मात्रा में है वो विलायक मान लिया जाए और जो जल है वो कम मात्रा में है उसको विलेय मान लिया जाए। बाकी आपके ऊपर निर्भर करता है किसको विलायक मानिए किसको विलेय मानिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो जैसे जो कम मात्रा में है आपने पढ़ा हुआ है, दो द्रवों के मिश्रण में जब हमने विलयन पढ़ाया था तो दो द्रवों का जब मिश्रण होता है तो जो ज़्यादा मात्रा में होता है वही अल्कोहल होता है, सॉरी विलायक होता है, और जो कम मात्रा में होता है वो क्या होता है, विलेय। तो यहाँ पे जो विलेय होगा वो कौन होगा, जल होगा, विलेय जल होगा। तो जल की मात्रा देखिएगा आप, जल की मात्रा W बराबर, जल की मात्रा W बराबर क्या है, बहत्तर ग्राम। जल की मात्रा W बराबर है बहत्तर ग्राम। और आप निकाल लीजिए जल का मोलर द्रव्यमान, जल का फॉर्मूला होता है H2O का मोलर द्रव्यमान, H2O का मोलर द्रव्यमान M बराबर क्या हो जाएगा, अट्ठारह होता है। कितना होता है, अट्ठारह। तो अब आप निकाल लीजिए जल का मोल, देख लीजिए आप जल का मोल। तो जैसा मैंने कहा कि विलेय का मोल को हम स्मॉल एन से प्रदर्शित करते हैं और जल यहाँ पे विलेय बन चुका है तो स्मॉल एन, स्मॉल एन का फॉर्मूला तो आपको याद ही होगा डब्ल्यू अपॉन एम, नहीं याद होगा तो आप लिख लीजिएगा डब्ल्यू अपॉन एम। तो ये था बहत्तर बट्टे अट्ठारह जो कि कट जाने के बाद आएगा चार। तो यहाँ से आपने देख लिया आपको विलेय का मोल ज्ञात हो गया। और जब आपको विलेय का मोल ज्ञात हो गया तो अब आप विलायक की बात कर लीजिए ना, किसकी बात कर लीजिए आप, विलायक की बात कर लीजिए। विलायक कौन है, एथिल अल्कोहल, याद रखिएगा विलायक है आपका एथिल अल्कोहल। ठीक है, तो अब इसकी बात करिए, पहले इसकी ग्राम में मात्रा देखिए। इसकी ग्राम में मात्रा आप लोग देखिएगा कि ग्राम में मात्रा इसकी है का, तो इसकी ग्राम में मात्रा है, इसको कैपिटल डब्ल्यू मान लीजिए, और इसकी ग्राम में मात्रा है कितने ग्राम, बानवे ग्राम। कितना ग्राम है, बानवे ग्राम। अब इसका मोलर द्रव्यमान निकाल लिया जाए तो C two H five O H इसका फॉर्मूला होता है, आपको मालूम ही होना चाहिए। का मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान यम बराबर क्या आने वाला है। देखिए इसमें कार्बन का बारह दूना चौबीस और पाँच उनतीस, उनतीस और ऑक्सीजन का सोलह, पैंतालीस और एक हाइड्रोजन का टोटल छियालीस। तो इसीलिए आपका आ गया इसका मोल। इसका आप अब मोल निकाल लीजिए, मोल निकालेंगे आप तो जब आप इसका मोल निकालने जाएंगे तो वो कैपिटल एन होगा। कैपिटल एन क्या होगा, डब्ल्यू अपॉन एम, मतलब इसका है बानवे ग्राम और नीचे आप रखेंगे छियालीस, कितना मिल जाएगा आपको, दो मोल मिल जाएगा। तो टोटल आपने देखा कि इसमें चार मोल आपका दिख रहा है जल और दो मोल आपका दिख रहा है एल्कोहल, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक बार के लिए लिख लेते हैं कि स्मॉल एन की वैल्यू है चार मोल और जो कैपिटल एन की वैल्यू है वो है दो मोल, ठीक है ना। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। उसके बाद अब देखिए आप यहाँ पे क्या बोलेगा, आप आपको निकालना है अब विलेय और विलायक का मोल प्रभाज। तो पहले आप विलेय का मोल प्रभाज स्मॉल एक्स निकाल लीजिए, small N upon N plus capital N. तो जो स्मॉल एन था, ये स्मॉल एक्स किसका है जी, जल का है, याद रखिएगा जल का निकल रहा है यहाँ से क्योंकि उसको आपने विलेय मान लिया है। तो स्मॉल एन का चार हो जाएगा और नीचे हो जाएगा चार प्लस इसका दो, मतलब टोटल आया चार बट्टे छः, कट जाएगा आपका तो दो बट्टे तीन आ जाएगा इसका आंसर, ये आपका आंसर होगा। इसका कोई मात्रक नहीं होता है क्योंकि ऊपर नीचे दोनों मोल रखा गया, आप इस बात को जरूर ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना, ध्यान में रख लीजिएगा इस बात को आप लोग। चलिए अगला देखें आप, अगला देखिए, जब आप जाएंगे एथिल एल्कोहल का निकालने, किसका निकालेंगे आप, एथिल एल्कोहल का, तो उसका निकलेगा कैपिटल एक्स बराबर, ऊपर रहेगा कैपिटल एन और नीचे रहेगा एन प्लस एन। तो देखिए आप इसमें क्या लिखा हुआ है, ऊपर रहेगा दो और नीचे रहेगा चार प्लस दो, मतलब टोटल आ गया दो बट्टे छः, कट जाएगा तो एक बट्टे तीन। तो आपने देखा क्या कि जो ये आया आपका दो बट्टे तीन और ये आया एक बट्टे तीन, अगर इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो कितना आएगा, हर बराबर है, आप तीन लौसा लेंगे और आपको मिलेगा दो प्लस एक बराबर तीन बट्टे तीन और कट जाएगा तो कितना आएगा, एक आएगा। तो आपने एक फार्मूला पढ़ा है ना, विलेय का मोल प्रभाज प्लस विलायक का मोल प्रभाज बराबर एक। तो यहाँ से देखिए वो प्रूफ भी होता है, दोनों के मोल प्रभाज का जो योग होगा वो कितना होगा, वो एक ही होगा और हमेशा एक ही होगा। आप इस बात को ज़रूर ध्यान में रख लीजिएगा। तो इस तरह से आपने देखा कि हमने पांच सवालों को आज हल किया जो कि आपके 2019 की परीक्षा में पूछे गए थे। आप जाके वहाँ से नकल मत मारने लगिएगा, आपका काम है पहले आप सिलेबस तैयार करिए, फिर आप उन चीज़ों को देखिए। मैं आपके लिए ऐसे इंपॉर्टेंट सवाल पर डे लाता रहूँगा और मैं आपको आज के लिए दो होमवर्क दे रहा हूँ जो कि आपके लिए कार्बनिक रसायन से आने वाले हैं। इस फॉर्मूले को आपने देख ही लिया होगा, नोट भी कर लिया होगा। आज के लिए आपका जो होमवर्क है कार्बनिक रसायन से है। आपको इसे अपने आप करना है और अगर आप इसके बारे में आंसर बता सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर भी आप बता दीजिएगा। देखिए, लिखा हुआ हेलो एल्केन की किसी प्रतिस्थापन अभिक्रिया की क्रियाविधि लिखिए। हेलो एल्केन की किसी प्रतिस्थापन अभिक्रिया की क्रियाविधि लिखिए तो आपको एस एन वन और एस एन टू बताया गया है, उसमें से कोई भी आप एक लिख देंगे। उसके बाद आपसे पूछा है क्लोरोबेंजीन से डीडीटी कैसे बनाएं, ये आपको मैंने वेरी इंपॉर्टेंट करके पढ़ाया हुआ है और आप डीडीटी का मुझे फुल फॉर्म एक बार पुनः कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए सवाल चार नंबर में पूछा गया है, मतलब जो एस एन वन आप एस एन टू लिखेंगे क्रियाविधि वो दो नंबर की रहेगी और क्लोरोबेंजीन से डीडीटी जब आप बनाएंगे तो वो भी दो नंबर का रहेगा। देखिए कितना इंपॉर्टेंट सवाल है ये, याद रखिएगा। फिर दूसरा आप देखिए, ये इंपॉर्टेंट जो आपने फिनॉल पढ़ा हुआ है, फिनॉल, फिनॉल के बनाने की विधियां, ये विरचन, विरचन माने होता है बनाना, याद रखिएगा, विरचन का मतलब होता है बनाना, ठीक है। तो निर्माण की विधियां पूछ रहा है आपसे वो, तो क्या पूछ रहा है इसमें, सैलिसिलिक अम्ल से फिनॉल बनाइए, इसको मैंने आपको लिखवाया इंपॉर्टेंट करके, इसका बहुत बढ़िया नाम है, आप उस नाम को कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और आप नंबरिंग प्रश्न पे जरूर करिएगा, मतलब इस चीज का आंसर है ये, ऐसे नहीं मतलब जिससे पाइए वैसे आंसर देते जाइए। फिर क्लोरोबेंजीन से आपको फिनॉल बनाना है, जो कि आपको बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन, नाम का रिएक्शन है, मैंने आपको बताया हुआ, उस रिएक्शन का नाम आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिख सकते हैं। उसके बाद टालुइन से आपको फिनॉल बनाना है, तो हमने पढ़ा था टालुइन के ऑक्सीकरण से फिनॉल बनता है, टालुइन के ऑक्सीकरण से फिनॉल बनता है, और ये आपको रिएक्शन भी लिखवाया गया है, ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। अगर आपको एक सॉरी एक रिएक्शन से आपको नहीं याद होता है तो पहले आप टालुइन से कुछ और बना लीजिए, फिर वहां से फिनॉल बना लीजिए। जैसे मैंने कहा था टालुइन से आप बेंजीन बना लीजिए, फिर बेंजीन से क्या बना लीजिए, फिनॉल बना लीजिए। ध्यान में रखिएगा आप लोग। तो दो पद में भी बना सकते हैं कि पहले टालुइन से बेंजीन बनाएं, फिर बेंजीन से हम बना लें फिनॉल, ठीक है। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। तो जैसा भी चाहिए आप बना सकते हैं, बस आपको बनाने की विधि इसमें लिखनी है और रासायनिक समीकरण लिखना है। ये सवाल आपका तीन नंबर का था, ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। तो ये आपका होमवर्क है, घर से आप इसको करिएगा। अभी आपके होमवर्क जो होंगे कार्बनिक रसायन से ही होंगे, और हमारा लोग का जो आंसर क्वेश्चन सेशन चलेगा वो होगा अकार्बनिक रसायन से संबंधित। तो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको ऐसी ही क्लासेज रोजाना मिलेंगी, मैथ की भी मिलेंगी और CHEMISTRY की भी मिलेंगी, ठीक है। तो आप लोग से मैं एक निवेदन करता हूं कि इस क्लास को जितना अधिक से अधिक हो सके शेयर करने का प्रयास करें, जिससे हम लोग के सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी एक के हो जाएं, फिर हम लोग लाइव क्लास में इन डाउट्स को सॉल्व कर सकें। याद रखिएगा, लाइव क्लास में इन डाउट्स को सॉल्व कर सकें। अगर लाइव क्लास चलेगी तो आप सवाल पूछ भी सकते हैं और मैं उसका आंसर इसी क्लास में दे पाऊँगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल की क्लास में। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, तैयारी को चालू करिए और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके पढ़ाई पर समय दीजिए। मोबाइल, इंस्टाग्राम, फेसबुक कुछ समय के लिए बंद कर दीजिए, ठीक है। धन्यवाद।